दोस्तों, कहते हैं मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है और पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। ये साबित कर दिखाया है एक Nawabganj रसूला तालिब हुसैन के एक हीरो ने। हम तो उसको हीरो ही बोलेंगे, जो साइंटिस्ट हैं नवाब अहमद अंसारी, उन्होंने चंद्रयान पर, चंद्रयान की जो मेन टीम होती है, डिज़ाइन टीम, उसमें शामिल होकर उन्होंने आज कर दिखाया है। तो आज हम उनका परिवार और पैनी नज़र सामाजिक संस्था की अध्यक्षा एडवोकेट सुनीता गंगवार और जिला अध्यक्ष पैनी नज़र की जीनत अंसारी यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर नवाब साहब के भाई, बड़े भाई हैं डॉक्टर ग्यास और रईस भाई आफ्ताब आलम साहब, ये साहब यहाँ पर मौजूद हैं। हम इनसे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे अ, मैडम सुनीता गंगवार जी से कि किस तरीके का वो फील कर रहे हैं यहाँ पर आके। मैडम जी, स्वागत है karvaan TV में आपका।
धन्यवाद। मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज मैंने सुबह अखबार में ये खबर पढ़ी, जबकि कल चंद्रयान हमारा जो है लैंड हुआ है जाके वहाँ पे चंद्रमा पे, तो पूरा देश में एक खुशी का माहौल है और हम सब भारतीय डेढ़ सौ करोड़ हिंदुस्तानी बहुत गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। और जब ये सुबह खबर पढ़ी मैंने कि हमारे Nawabganj क्षेत्र से भी एक युवक उस चंद्रयान के लैंड होने का हिस्सा है, तो ये सुनकर एक जो एहसास हुआ है मुझे, एक गर्व महसूस हुआ है कि हमारे Nawabganj जो कि मेरा क्षेत्र है, मेरी कर्म भूमि है और ये मेरा घर है Nawabganj, कि मेरे घर का भी कोई युवक बच्चा इस चंद्रयान लैंडिंग का हिस्सा है। तो मैं यहाँ पर उनके परिवार से मिलने के लिए आई हूँ और मैं उनके विषय में जानना चाहती हूँ कि किस तरह से वो यहाँ पर इसरो में उन्होंने काम किया, क्या उनकी ख्वाहिशें थी। उनके परिवार के लोग यहाँ मौजूद हैं, उनके बड़े भाई मौजूद हैं, तो मैं उन्हीं से ये जानकारी हासिल करूँगी।
क्या नाम है सर आपका?
अ, मैं डॉक्टर गयास अहमद, अ, अ, नवाब अहमद मेरा छोटा भाई है। सबसे पहले मैं अपने सारे देशवासियों को और इसरो की टीम को बहुत बहुत <clears throat> मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और ये बहुत खुशी का पल है कि हमारा देश ने सबसे पहले ये स्पेस क्राफ्ट साउथ पोल पर पहुँच, चंद्रयान के साउथ पोल, चंद्रमा के साउथ पोल पर पहुँचाया। इसके लिए इसरो की टीम और सारे वैज्ञानिकों ने, जिन्होंने रात दिन मेहनत करके इस सफलता को हासिल किया। जो चंद्रयान टू था उसमें थोड़ी सी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आने की वजह से सफलता नहीं मिल पाई थी। उससे बहुत कुछ सीखने को मिला। जैसे टीम ने बारियों की बहुत ही बारीकी से उसमें काम किया और इस बार, अ, गॉड की ब्लेसिंग से ये मिशन कामयाब रहा। और मैं अपने एक छोटे भाई जो नवाब अहमद, उनको भी बहुत बहुत मुबारकबाद देना चाहूँगा, जो कि उस टीम का बहुत ही अहम हिस्सा रहे और उसमें कामयाबी मिली। इससे हमारे एक छोटे से गाँव के बच्चों को और आसपास के जितने भी बच्चे हैं और पूरे देश के छोटे बच्चों को जो एक गाँव में रहते हैं और ये फील करते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, उन्हें इनसे बहुत कुछ सीख मिलेगी और आगे ऐसे ही हमारा देश आगे बढ़ता रहे।
सर जानना चाहेंगे आपके वालिद साहब का बताते हैं कि बहुत पहले इंतकाल हो गया था, किन परिस्थितियों में नवाब साहब को पढ़ाया आपने?
इंतकाल अभी दो साल पहले हुआ था। पापा ने ही ये खेती करते थे, हमारे बड़े भाई हैं, ये भी गाँव में रहते हैं, इन्होंने भी काफ़ी मेहनत की सबको पढ़ाने में। और हम लोग यहाँ से गाँव से पढ़ के आज़ाद नौरंग हाई स्कूल है, यहाँ से हाई स्कूल करने के बाद हम लोग बरेली चले गए थे और वैसे बाकी सब ठीक ही रहा।
तो हमारे साथ उनके बड़े भाई रईस अहमद अंसारी भी यहाँ पर मौजूद हैं, हम उनसे भी जानना चाहेंगे कि उनको कैसा लग रहा है।
आज बहुत खुशी की बात है और मैं गौरवान्वित हूँ कि मेरा छोटा भाई इसरो टीम में शामिल है और तमाम देशवासियों को, इसरो टीम को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और बाकी मैं तमाम देश के उन गरीब छात्र छात्राओं को जो ये अपने आप को कमज़ोर फील कर रहे हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है या हमारे पास संसाधन नहीं है तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि ईमानदारी से पढ़ते रहें, रास्ता खुद ब खुद ऊपर वाला कर देगा और उन्हें इंशाअल्लाह कामयाबी मिल जाएगी।
तो सुनीता गंगवार जी से हम पूछेंगे कि उनको ये सब जानकर कैसा लगा और जो छात्र पढ़ रहे हैं उनको क्या संदेश देना चाहते हैं।
देखिए, ये जानकर बहुत खुशी हुई है कि ये जो नाम आया नवाब अहमद, हमारे क्षेत्र Nawabganj से एक Nawabganj के एक छोटे से गांव रसूला तालिब हुसैन के एक साधारण से परिवार के हैं और ये काम कर दिखाया है। इसमें उनका जो अखबार में नाम छपा है उसमें ये चंद्रयान को डिज़ाइन करने की, एक चंद्रयान का जो शेप होता है उसको भी डिज़ाइन करने के लिए एक वैज्ञानिकों की टीम होती है और उस वैज्ञानिकों की टीम का वो हिस्सा है उसको डिज़ाइन करने में। अभी उनके भाई ने, बड़े भाई हैं, उन्होंने भी बताया कि वो उसके हेड हैं। तो ये जानकर मैं लोगों को, Nawabganj क्षेत्र के लोगों को और तमाम बरेली और पूरी यूपी के भी लोगों से कहना चाहती हूँ कि देखिए, प्रतिभा कभी छुपी नहीं रहती है और वो कहीं न कहीं निकल कर आती है और गरीब बच्चों को और आने वाले जो विद्यार्थी हैं उनके लिए एक प्रेरणा की के स्रोत बन गए हैं वो, कि बच्चे अगर पढ़ने में अच्छे हैं, कुछ करना चाहते हैं तो सरकार को भी ऐसे बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहन देना चाहिए। और हमारे देश के वैज्ञानिकों ने आज वो कर दिखाया जो दुनिया के वैज्ञानिक नहीं कर पाए हैं। चंद्रमा के साउथ पोल में पहुँचना बहुत मुश्किल था क्योंकि चंद्रमा का जो साउथ पोल है वो बहुत हार्ड और उसमें बहुत बड़े बड़े गड्ढे हैं। तो वहाँ पर और रसिया के, अमेरिका ने सभी ने ट्राई किया, नहीं पहुँच पाए, लेकिन हमारे वैज्ञानिकों ने वो कर दिखाया है। तो आज हम सभी लोग अपने देश पर बहुत गर्व महसूस कर रहे हैं और उससे ज़्यादा गर्व की बात है कि आज हमारे बीच Nawabganj के ही एक युवा ने, युवा भी उसमें है। तो मैं उनसे मिलना चाहूँगी, अभी वो इस वक्त नहीं हैं, मेरी बात उन तक पहुँचे नवाब अंसारी वो अहमद साहब तक कि आपको मैं बहुत बहुत बधाई देती हूँ और आप ऐसे ही Nawabganj का नाम रोशन करें, हमारे बरेली ज़िले का नाम रोशन करें और आप भी इस और आगे बढ़ें, ये मेरी दुआएँ हैं उनके लिए। और जब भी वो वो यहाँ आएँगे तो मैं उनसे रूबरू मिलने के लिए फिर से आऊँगी यहाँ पर। आज तो मैं उनके परिवार से मिली हूँ और मैं Nawabganj के सभी बच्चों से कहना चाहती हूँ, आप भी अपनी प्रतिभा को आगे लाइए, करिए हमारे क्षेत्र Nawabganj का नाम रोशन, ऐसे ही करिए।
तो नवाब भाई के दूसरे भाई भी यहाँ पर मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे कि उनको कैसा लग रहा है। सर, नाम जानना चाहूँगा सबसे पहले।
बहुत मेरा नाम आफ्ताब आलम है, मैं नवाब अहमद का छोटा भाई हूँ और सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप लोग तशरीफ़ लाए हैं और मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से समस्त देशवासियों को और हर हर देशवासी के लिए ये गौरव का पल है और हमारे गांव के लिए, हमारे गांव के और आसपास के सभी लोगों के लिए ये बहुत गौरव की बात है कि इस गांव से हमारे भाई नवाब अहमद इसरो में चंद्रयान थ्री के <clears throat> प्रोजेक्ट में एक अहम किरदार उन्होंने निभाया है और इस जिसको विदेशों में ना अमेरिका, ना रूस, ना चाइना, ना जापान, कोई भी आज तक इसको नहीं कर पाया और भारत का विश्व पटल में नाम ये इसरो वाल इसरो की वैज्ञानिकों ने जो पहुंचाया है, इसके लिए मैं बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। एक बार फिर से समस्त देशवासियों को और अपने क्षेत्रवासियों को, और ये हम सब के लिए, आपके लिए बहुत गौरव की बात है और ये बहुत गौरवपूर्ण पल हैं। और मैं बधाई देता, मुबारकबाद देना चाहता हूँ, मैडम यहाँ तशरीफ़ लाई हम <laughs> और इन्होंने हमें आके बधाई दी और साथ ही मैं मैडम का भी शुक्रगुजार हूँ, आपके चैनल का भी शुक्रगुजार हूँ। शुक्रिया।
तो Nawabganj के हीरो नवाब अहमद को karvaan TV की तरफ से बहुत सारी, ढेर सारी उनको और उनकी तमाम टीम को हार्दिक शुभकामनाएं। एक शेर के साथ मैं फिर अपनी बात को समाप्त करूंगा कि मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है, ये हिंदुस्तान हमारा, ये प्यारा भारत हमारा, ये हिंदुस्तान हमारा। जय हिंद दोस्तों।